Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Geography का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 8th standard के लिए Geography सब्जेक्ट का दोस्तों एक न्यू चैप्टर, एक फ्रेश एंड बेहतरीन चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 6 लैंड यूज। तो ये चैप्टर का हम पढ़ने वाले हैं आज दोस्तों लेक्चर नंबर 1, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों यार, आपको जस्ट मैं रिमाइंडर देना चाहूंगा कि आप हमारे प्लेलिस्ट को कंटिन्यूअसली चेक करते रह सकते हो, क्योंकि वहां पे आपके लिए बाकी जो सब्जेक्ट्स है उसके हर चैप्टर पूरा सिलेबस कंप्लीट करके रखा है, पूरा साइंस कंप्लीट है, पूरा मैथ्स कंप्लीट है, सोशल स्टडी यानी कि आपके history, geography, civics, political science जो भी सब्जेक्ट का है वो आपको लगभग देखने मिल जाएगा। वहां पे 50% से ज्यादा हमने सोशल स्टडी भी कंप्लीट कर दिया है, इंग्लिश ग्रामर पूरा कंप्लीट है। तो आपसे रिक्वेस्ट यही है, आप जो भी स्टैंडर्ड से हो, सातवीं के हो, आठवीं के हो, नौवीं के हो, दसवीं के हो, हमारे प्लेलिस्ट को देख लो, सब वीडियोस आपको लाइन वाइज सीक्वेंस वाइज देखने मिल जाएंगे, अंदर अंदर लेक्चर्स पूरे भरे हुए, चेकआउट जरूर से कर लेना, ठीक है दोस्तों। चलिए शुरुआत करें आज के इस वीडियो की। देखो नया चैप्टर है लैंड यूज, यानी कि आप अगर एग्जांपल के तौर पे सोचोगे लैंड यूज यानी लैंड का मतलब क्या होता है, जमीन। अब जमीन जो होती है इसके यूजेस कई सारे होते हैं, बहुत सारे टाइप के यूजेस होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे समझ लो, जैसे हमारा जो घर होता है, हम जो डेली घर में जो रहते हैं, हमारे जो हमारे माँ बाप ने जो घर हमें दिया हुआ है, बना के जो दिया हुआ है, जो हम रह रहे हैं इस वक्त, उसमें जो जमीन होती है वो लैंड ही है एक तरीके से, ठीक है ना। हम जो भी फ्लैट में रह रहे हैं तो वो भी एक क्या है, जो जमीन ही है, लैंड है। तो वो लैंड का अलग अलग यूज है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर हम कुछ सामान एक जगह पे रखते हैं, जैसे कि अभी इस वक्त जो यहाँ पे मैं आपके लिए जो वीडियोस रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये मेरा एक बेडरूम है। बेडरूम को मैंने स्टूडियो बना दिया, क्योंकि ये मेरा पर्सनल बेडरूम था तो मैंने पूरा स्टूडियो बना दिया। यहाँ पे कोई नहीं आता, सिर्फ मेरा भाई आता है, मैं हूँ और आपके लिए वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं, इधर ही सोते हैं, ठीक है। ये हो गया। यानी कि अगर मैं यही जब स्टूडियो है या फिर ये जो चीज़ें आपको दिख रही है बोर्ड वगैरह, इसको मैं हटा के दूसरी जगह रख दूं तो ये हमें बहुत अलग लगेगा, यानी कि बहुत चेंजेस नजर आएगा। वैसे ही हर एक लैंड का एक पर्टिकुलर यूज होता है। अब ये लैंड का यूज क्या कर रहा हूं मैं, आपके लिए वीडियोस बनाने का, आपके लिए लेक्चर्स प्रोवाइड करने का यूज कर रहा हूं। वही हॉल है जो मेरा, उसमें टीवी लगा हुआ है, सोफा लगा हुआ है, तो ये जो यूज होगा वो क्या है, एक पर्टिकुलर यूज है। आपके घर में बहुत सारी चीजें होंगी, ठीक है ना। तो हर एक लैंड का, जैसे बाथरूम है तो बाथरूम का यूज वॉशरूम यूज करने के लिए ही है, सोने के लिए तो है नहीं, नहीं कोई वॉशरूम में जाके सो पाए, ऐसा तो है नहीं। तो यानी हर एक पर्टिकुलर लैंड का एक पर्टिकुलर यूज होता है। उसी प्रकार हम लोग थोड़ा डिटेल में जानेंगे कि कौन कौन से टाइप के लैंड होते हैं और उसका क्या क्या यूज होता है, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक लैंड यूज, ठीक है। इसकी अगर एक्सप्लेनेशन की अगर हम बात करें लैंड यूज की, तो अगर एग्जांपल के तौर पे बात करें तो बहुत सारे पर्पस के लिए हम लोग यूज तो करते हैं इसको, और यही अलग अलग एरिया में आप जाओगे तो आपको लैंड भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के देखने मिलेंगे। हो सकता है आप महाराष्ट्र में हो तो यहाँ पे जो जमीन है वो थोड़ी सी अलग टाइप की है, ठीक है ना। मैं जमीन की बात कर रहा हूँ, मिट्टी तो हम लोग बोल सकते हैं सॉइल इसके ऊपर का लेयर होता है, लेकिन पूरा लैंड की बात करें तो there are different different types of lands also. And ये जो लैंड होता है वो टाइम के हिसाब से चेंज भी होता रहता है, यानी कि अगर आपको कुछ जमीन सूखी हुई नजर आ रही है, हो सकता है छह महीने के बाद आप देखोगे तो वही जमीन जो है वो आपको एकदम गीली नजर आएगी, ठीक है ना। हो सकता है बारिश की वजह से वो पूरी गीली हो जाए। कुछ जमीन ऐसी होती है जो इनफर्टाइल होती है, यानी कि उस पर हम खेती नहीं कर सकते, बंजर जमीन बोलते हैं ना। लेकिन आप कुछ टाइम के बाद देखो या फिर कुछ समय के बाद देखो तो उसके अंदर कुछ चेंजेस आ सकता है एंड वो फर्टाइल लैंड हो सकता है। तो ऐसे different different types of land होते हैं जो कि अलग अलग पर्पस के लिए भी यूज किया जाता है। और लैंड जो है इसीलिए बहुत ज़्यादा कीमत कीमत उसकी ऊंची होती जा रही है, यानी कि जो जमीन की जो प्राइजेस होते हैं वो काफी ऊंची होती जा रही है। आप समझ सकते हो ना, जैसे एक जमाना हुआ करता था आज से पचास सौ साल पहले, ठीक है ना, हमारे फादर ग्रैंड फादर के टाइम पे जो जमीन था वो एकदम पानी के भाव बिकता था। क्यों पानी के भाव बिकता था? क्योंकि जो लोग जहां पर रहते थे वहीं रहना पसंद करते थे, जो गांव में रहेगा वो वहीं रहना पसंद करेगा। बाकी जगह जो जमीन होती थी वो एकदम पानी के भाव मिलता था। एंड जो बड़े लोग आज के डेट में है वो कैसे बने, यही सब जमीन जो उन्होंने पानी के भाव में खरीदा था, आज उसका दाम लगभग सौ गुना हजार गुना ज्यादा बढ़ चुका है और आज वो प्रॉफिट कमा रहे हैं। ये सही बात है एक्चुअली देखा जाए तो, ठीक है ना। तो क्यों बढ़े? क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई बढ़ते जा रहा है। जमीन की डिमांड इतनी सारी है, खेती करने के लिए डिमांड है, बिल्डिंग्स खड़े करने के लिए डिमांड है, ब्रिज बनाने के लिए डिमांड है, रेलवे ट्रैक्स बनाने के लिए डिमांड है। तो there are so many demands. And कभी कभी कुछ जमीन ऐसी होती है जो काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ होती है और इसमें मिनरल्स काफ़ी पाए जाते हैं। तो मिनरल रिच लैंड जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा एसेंशियल और ज़रूरी हो जाती है किसके लिए? माइनिंग के लिए, खुदाई करने के लिए। आपको पता है ना बहुत सारी ज़मीन पे खुदाई चलती है खाली, क्योंकि उसमें से बहुत सारे मिनरल्स को निकाला जाता है। फिर फर्टाइल जो ज़मीन होती है, फर्टाइल लैंड, ठीक है ना, फर्टाइल, तो फर्टाइल लैंड जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है एग्रीकल्चर पर्पस के लिए, ठीक है ना, खेती बाड़ी के लिए। क्योंकि देखो आज आज आपको पता है कि चाहे हम कितनी भी तरक्की कर ले, चाहे कितनी भी हम लोग लाइक बिल्डिंग्स बना लें, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लें, लेकिन खाना तो दाल चावल ही है ना। नॉर्मली हम क्या खाते हैं, दाल चावल रोटी, यही सब चीज़ खाते हैं। तो उसको उगाने के लिए क्या चाहिए हमें, एग्रीकल्चर करना ही पड़ेगा। मतलब कितने भी हम लोग अमीर बन जाए, कितने भी ज़्यादा डेवलपमेंट कर ले, लेकिन एग्रीकल्चर तो हमारे देश का एक हिस्सा रहेगा ही रहेगा। कुछ लोग खेती करेंगे ही और ज़रूरी हो जाएगा खेती करना, तो इसीलिए खेती करना भी बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। अब ये जो लैंड यूज़ है इसके बहुत सारे टाइप्स भी होते हैं, तो किस प्रकार जो टाइप्स है लैंड यूज़ के ये भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो टाइप की अगर बात करें तो सबसे पहला है रूरल लैंड यूज़। अब रूरल का मतलब आप सब समझ गए होंगे, ठीक है, आप एट्थ स्टैंडर्ड में हो, इसका मीनिंग तो आपको समझ में आ गया होगा। तो रूरल की बात करें तो रूरल का एक्चुअल में मीनिंग जो होता है, ये रूरल वर्ड जो दिख रहा है, इसका जो मीनिंग होता है वो होता है गांव के इलाके। रूरल एरिया मतलब गांव का इलाका। जैसे एक रूरल होता है, एक अर्बन होता है। तो अर्बन मतलब हम लोग शहर को बोलते हैं, अर्बन एरिया, शहर का एरिया। वैसे रूरल का मतलब होता है गाँव का एरिया, ठीक है ना। तो रूरल की अगर हम बात करें तो रूरल एरिया में सबसे ज़्यादा जो जरूरी चीज़ हमारे लिए होता है वो एग्रीकल्चर होता है। ये सब जानते हैं, क्योंकि हमारे पुराने ज़माने से ही ये प्रथा चलती आ रही है कि हम ज़्यादातर डिपेंडेंट किसके ऊपर रहेंगे दोस्तों, खेती के ऊपर रहेंगे। और खेती से हमें क्या मिलता है, अनाज मिलता है। अपना अनाज उगाना है, अपना खाना है, और जो एक्स्ट्रा है उसको बेचना है, उससे हम पैसे भी कमा सकते हैं। तो ये बहुत पुरानी परंपरा है और बहुत सारे हमारे देश में आज के डेट में भी आप देखोगे तो हमारे देश में बहुत सारे किसान हैं जो डेली मेहनत करते जाके, अभी तो चलो टेक्नोलॉजी आ गया, खुद जाके हल नहीं चलाते, आजकल तो ट्रैक्टर्स वगैरह आ गए, लेकिन फिर भी डेली मेहनत करते हैं और वो हमारे लिए क्या उगाते हैं, क्रॉप्स उगाते हैं, जो खाने पीने के सामान है वो उगाते हैं और उसको बेचते हैं, तब जाके हमारे पास वो आता है। नहीं तो सोचो ना, हम तो सिर्फ पैसे कमाते हैं ना, ठीक है ना, लेकिन हम खरीदने के लिए कहाँ जाते हैं, किराने के दुकान पे जाते हैं, मार्ट जाते हैं, वो दाल चावल जो भी खरीद के लाते हैं। लेकिन वो सोचा है कभी आपने कि वो दाल चावल आता कहाँ से, वो किसान मेहनत करता है तब आता है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो एग्रीकल्चर को करने के लिए, खेती को करने के लिए, वो सब्जियां एंड दाल चावल उगाने के लिए किसकी ज़रूरत है दोस्तों, लैंड की ज़रूरत है। इसके लिए जो रूरल लैंड ये जो चीज़ है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है agricultural point of view. Agro based activities भी बहुत सारी होती है, बहुत ज़्यादा कॉमन होता है और ये रूरल सेटलमेंट एरिया में, रूरल एरिया में, गाँव के साइड में ये बहुत ज़्यादा देखा गया है और इसीलिए एग्रीकल्चर फील्ड्स और फॉरेस्ट एरिया ये काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं एसेंशियल माना जाता है इन पर्टिकुलर एरिया में। और बहुत सारे ऐसी जगह पर आपको देखने मिलेंगे जहाँ पे लैंड काफ़ी ज़्यादा होते हैं लेकिन पॉपुलेशन थोड़ी कम होती है, क्योंकि क्या होता है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं किसान वगैरह टाइप के, उनके पास ज़मीन बहुत ज़्यादा होती है, उसके हिसाब से वो लोग एग्रीकल्चर करते हैं, तो पॉपुलेशन भी कम होता है। इसके लिए यहाँ पे इस रीजन में जो जहाँ पे रूरल लैंड यूज होता है वहाँ पे पॉपुलेशन क्या होता है, स्पार्स होता है। स्पार्स का मतलब क्या होता है, कम होना, पॉपुलेशन थोड़ा सा कम होता है। बहुत सारे एरिया में आपने देखा होगा डेंस पॉपुलेशन होता है। अर्बन एरिया में आप जाओगे, शहर के इलाके में छोटे छोटे जगह में आपको लाखों लोग मिल जाएंगे रहते हुए। जैसे कि कुछ ऐसे एरिया होते हैं चौल वगैरह टाइप के होते हैं, तो कुछ ऐसे चौल इलाके में देखोगे तो बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर रहते हैं वहाँ पे, ठीक है ना। लेकिन आप वही थोड़े से आप गाँव साइड चले जाओ, इतनी बड़ी बड़ी जमीन होती है, इतने बड़े बड़े बंगलोज होते हैं, इतने बड़े बड़े पुश्तैनी घर होते हैं और उसमें रहते कितने लोग हैं, चार से पांच लोग रहते हैं। समझ में आ रहा है मैं क्या डिफरेंस की बात कर रहा हूँ। इसके लिए हम लोग थोड़ी छुट्टी बनाने के लिए, माइंड फ्रेश करने के लिए गाँव वगैरह जाते हैं, जरूरी भी होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा हम लोग बोल सकते हैं पॉपुलेशन स्पार्स होता है और इसी के हिसाब से अगर बोल सकते हैं रूरल एरिया में जो रेसिडेंशियल एरिया होता है वो कम होते हैं, क्योंकि रेसिडेंशियल, क्योंकि गांव में लोग रहना पसंद करते हैं लेकिन लाइफ टाइम के लिए रहना पसंद नहीं करते हैं, वो छुट्टियां बनाने जा सकते हैं। और इसीलिए बहुत सारे लोग गाँव से छोड़ छोड़ के शहर में आ गए ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, यहाँ पे लोग काम करके कमा सके और अपनी लाइफ को अच्छी तरीके से जी सके, तो इस हिसाब से लोग आते हैं। और लैंड यूज जो है रूरल एरिया में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अलग अलग तरीके से क्लासीफाई भी हुआ है। तो ये जो लैंड यूज है रूरल एरिया में, इसमें कौन सा क्लासिफिकेशन है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो लैंड है वो है एरेबल लैंड, ठीक है ना। अरेबल लैंड का मतलब क्या होता है ये हम लोग डिस्कस करेंगे। अरेबल लैंड, तो अरेबल लैंड क्या होता है, देखो अब जैसे मैंने आप एग्जांपल के तौर पे बताया कि लैंड यूज में बहुत सारे टाइप्स होते हैं, तो पहला टाइप है रूरल लैंड यूज। वैसे अर्बन लैंड यूज होता है, लेकिन अर्बन वाला पार्ट जो है हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे। लेकिन ये जो रूरल लैंड यूज जो मैं बात कर रहा हूं इसमें भी कैटेगरीज है। तो ये जो रूरल लैंड यूज है इसमें पहला जो कैटेगरी है वो है अरेबल लैंड। तो अरेबल लैंड का मतलब क्या होता है कि ये जो लैंड है वो स्पेशली कल्टिवेशन पर्पज के लिए यूज किया जाता है और नॉर्मली ये जो लैंड है वो किसी एक इंडिविजुअल ओनरशिप के हाथ में होता है, यानी कि कोई एक इंडिविजुअल पर्सन जो है इसका मालिक होगा, यानी कि कोई कंपनी या फिर कोई गवर्नमेंट इसका मालिक नहीं है। वो जो जमीन होगी वो कोई एक मालिक होगा, समझ लो मेरी एक जमीन है गांव में, समझ लो इस प्रकार समझ लो, तो मैं क्या हो गया, एक इंडिविजुअल मालिक हो गया और इसको हम लोग कल्टीवेशन पर्पस के लिए यूज करेंगे। एंड ये जो लैंड है इसको क्लासीफाई अगर किया जाए तो ये ओनरशिप जिसके हाथ में रहेगा, जो जमीन का जिस हाथ में, जिसके हाथ में ओनरशिप रहेगा उसमें वो अलग अलग टाइप का एग्रीकल्चर कर सकता है। यानी कि खेती के प्रकार होते हैं बहुत सारे, ये तो आप फ्यूचर में पढ़ोगे आगे जाके जब आप एग्रीकल्चर रिलेटेड कुछ टॉपिक्स अगर पढ़ोगे तो खेती के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं, यानी अलग अलग जमीन में अलग अलग टाइप के एग्रीकल्चर किया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। फिर नेक्स्ट टाइप की अगर मैं बात करूं, जो अगला टाइप है रूरल लैंड यूज का, वो है दोस्तों फैलो लैंड। अब फैलो लैंड क्या होता है ये डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो फैलो लैंड की अगर हम बात करें तो ये क्या होता है, ये एक एग्रीकल्चरल लैंड है जो टेम्पररी मतलब यूज नहीं किया जाता। जैसे कि बहुत सारी जमीन गांव में ऐसे भी होते हैं, एग्रीकल्चरल लैंड ऐसे होते हैं जो यूज नहीं करते हैं लोग, तो उसको फैलो लैंड कहते हैं। और इसको क्या किया जाता है, इसको फर्टिलिटी को इंप्रूव करने के लिए, मतलब देखो ये जो सॉइल रहेगी, ये जो लैंड रहेगी, इसकी फर्टिलिटी रेट उतनी अच्छी नहीं होती कि इसमें हम अनाज नहीं उगा पाते हैं। तो अगर इसको फर्टिलिटी को इंप्रूव करना है, ठीक है ना, तो हम लोग क्या करते हैं, जो फार्मर है ना, इसको हम लोग यूज नहीं करते हैं, एक पार्ट ऑफ लैंड को एक पर्टिकुलर सीजन या फिर एक दो सीजन के लिए यूज नहीं करते हैं। यानी कि अगर कोई जमीन थोड़ी सी कम उपजाऊ है और उसको एक दो सीजन जो होता है ना, जो नॉर्मली फार्मिंग सीजन होता है, आपको पता होगा ठंडी गर्मी, ये जो सीजन होता है एक दो सीजन के लिए छोड़ दिया जाए तो हो सकता है इसके अंदर जो फर्टिलिटी है वो काफी ज्यादा आ जाए, ठीक है ना। फर्टिलिटी जो रेट है इसका वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा बढ़ जाएगा, जिसके वजह से बाद में अगर आप इसके अंदर खेती करोगे तो रिजल्ट काफी अच्छा आएगा और एक तरीके से क्रॉप्स बहुत अच्छे से उगेंगे इसके अंदर, ठीक है। तो ये टाइप का जो लैंड होता है उसको फैलो लैंड कहते हैं, जो टेम्पररी यूज नहीं करते लेकिन बाद में फर्टिलिटी जब आ जाएगी एक दो सीजन के बाद तो फिर यूज किया जाता है। इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, हम लोग फैलो लैंड बोलते हैं। फिर इसके अलावा और भी टाइप के लैंड है रूरल में, गांव में रूरल लैंड यूज में और टाइप के लैंड होते हैं, जैसे एक फॉरेस्ट लैंड। अब फॉरेस्ट लैंड नाम से ही पता चल जाएगा आपको, यानी कि जंगल का जमीन, फॉरेस्ट लैंड। तो जंगल का जमीन की अगर हम बात करें यहाँ पे, ये एक डिमार्केटेड एरिया होता है, यानी कि क्या होता है कि जो स्पेशली क्या होता है गांव में होता है और इसमें लैंड यूज जो है वो प्रोहिबिटेड भी होता है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि ये जो फॉरेस्ट एरिया होता है इसमें एक स्पेशली जो पेड़ होते हैं वो उगे होते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अ, कुछ फॉरेस्ट प्रोडक्ट की बात करें, फायरवुड हो गया, गम हो गया, ग्रास हो गया, ये सब जगह से हम ऑब्टेन करते हैं। यानी कि पूरी की पूरी लैंड जो है वो फॉरेस्ट को डेडिकेटेड है, लेकिन फॉरेस्ट में से कुछ प्रोडक्ट्स हम लोग यूज कर सकते हैं, जैसे कि लकड़ियाँ, जो जलाने वाली लकड़ी होती है वो हम लोग काट के निकाल सकते हैं, गम्स वगैरह बनाए जाते हैं उससे, अ, पेड़ से लेके घास वगैरह ले सकते हैं, ठीक है ना। और ये फॉरेस्ट जो है ना बहुत बड़े बड़े इसके अंदर क्या होते हैं, पेड़ होते हैं। आप जानते होंगे जंगल तो बहुत बड़े बड़े पेड़ होते ही हैं, तो फॉरेस्ट के अंदर बहुत बड़े बड़े पेड़ होते हैं, बुशेस होते हैं यानी झाड़ियाँ होती हैं, फिर वो रेंगने वाले जो ये होते हैं ना आपके, अ, प्लांट्स जो एक दूसरे को क्रीपर्स जिसको बोलते हैं, क्रीपर्स आपने सुना ही होगा, क्रीपर्स जो रेंगने वाले ये होते हैं, जैसे मनी प्लांट होता है आपका, कैसे कहीं पे भी चढ़ जाता है, वैसे क्रीपर्स होते हैं, रनर्स भी बोलते हैं। तो क्रीपर्स हो गया, ग्रास हो गया, ऐसे बहुत सारे टाइप के जो प्लांट्स हैं वो इस फॉरेस्ट लैंड के अंदर देखने आपको मिल जाते हैं। एंड फोर्थ जो है रूरल लैंड यूज में जो चौथा टाइप है यहाँ पे, वो है दोस्तों यहाँ पे ग्रास लैंड या फिर पास्चर लैंड, ठीक है ना। ग्रास लैंड बोलते हैं यानी घास की जमीन पूरी, उसमें पूरी घास रहेगी तो ग्रास लैंड भी बोलते हैं या फिर पास्चर लैंड भी बोलते हैं इसको, ठीक है, ग्रासलैंड या फिर पास्चर लैंड। तो ग्रासलैंड या फिर पास्चर लैंड की अगर हम बात करें तो ये जो लैंड होता है ये किसके अंडर में होता है, ये एक पूरे गांव के अंडर में होता है, यानी कि इनका जो मेन ओनरशिप है ये किसी विलेज के हाथ में रहेगा। यानी कि जैसे पंचायत होती है ना गांव में, जैसे हमारे इसमें क्या होता है गवर्नमेंट होता है, वैसे ही वहां पे पंचायत होते हैं या फिर गवर्नमेंट जो होते हैं, और ये जमीन वो लोग स्पेशली यूज करते हैं ग्रेजिंग के लिए। ग्रेजिंग मतलब क्या होता है, जो जानवर होते हैं ना उसको चराने के लिए। चराना मतलब क्या होता है पता है ना, हम लोग बकरी वगैरह पालते हैं, जैसे कुछ लोग गाय वगैरह पालते हैं, तो उसको लेके जाते हैं सैर करने के लिए, और वो क्या करते हैं, वो घास वगैरह को खाते हैं, उसको बोलते हैं चराना, हिंदी में हम लोग वर्ड मैं बोल रहा हूँ, ठीक है ना, घास चरते हैं वो लोग, तो उसको ग्रेजिंग कहा जाता है। यानी कि ग्रास लैंड का मेन उपयोग क्या है, ग्रेजिंग करवाना, एनिमल्स के लिए ग्रेजिंग करवाना। और ये किसके अंडर में रहेगा, ये किसी एक इंसान का जमीन नहीं रहेगा, ये पूरे गांव का जमीन रहेगा, पंचायत का या फिर गवर्नमेंट का जमीन रहेगा, जो ग्रेजिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये पूरे गांव का जमीन होता है, एंटायर विलेज का जमीन होता है। और इसमें कुछ कुछ ऐसे ग्रासलैंड का छोटा जो पार्ट होता है, ये कभी कभार हो सकता है कि इसका कुछ हिस्सा किसी इंडिविजुअल के हाथ में हो, किसी इंडिविजुअल ओनरशिप के हाथ में हो। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा सबसे पहला टाइप जिसका नाम था रूरल लैंड यूज। अब इसी प्रकार बहुत सारे लैंड यूज आएंगे, जैसे अर्बन लैंड यूज आएगा, ठीक है ना, अर्बन यानी शहर में किस प्रकार लैंड का इस्तेमाल किया जाता है। ऑलमोस्ट बहुत सारी चीज़ तो आपको पता ही है, क्योंकि आप लोग सब मोस्टली शहर में ही रहते होंगे मेरे हिसाब से, ठीक है ना, लाइक सिक्सटी परसेंट लोग ऐसे होंगे जो शहर में रहते होंगे। लेकिन ये तो रूरल का मैंने बता दिया कि गाँव के साइड कैसा होता है, लेकिन अर्बन में भी कैसा होता है ये सभी चीज़ हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। लेकिन आज नहीं, हम लेकर आ जाएंगे आपके लिए एक और बेहतरीन लेक्चर, यानी कि लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम आपके लिए बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करेंगे। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ। और आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.